अस्सलाम वालेकुम। आज जो पोएम हम पढ़ने वाले हैं वो है the rime of the ancient mariner by S T Coleridge. काफ़ी फेमस पोएम है और काफ़ी लेंथी पोएम है। सेवन पार्ट्स में ये पोएम डिवाइडेड है, लेकिन आपने घबराना नहीं है। बहुत ही आसान सी स्टोरी बनाकर मैं आपको इस पूरी पोएम को एक्सप्लेन करूँगी, लेकिन सिर्फ स्टोरी नहीं सुनाऊँगी आपको, जितना भी टेक्स्ट है इस पूरी पोएम का उसको मैं सिंपल इंग्लिश के थ्रू एक्सप्लेन करूँगी। प्लस जो इंपॉर्टेंट लाइंस, इंपॉर्टेंट स्टैंजास हैं हर पार्ट में से उनको मैं मेंशन कर दूँगी ताकि आप इजीली अपने आंसर्स में उन लाइंस को, उन स्टैंजास को कोट कर सकें और आपके टीचर को भी आइडिया हो कि आप सिर्फ यूट्यूब से कोई स्टोरी सुनकर पेपर देने के लिए नहीं आए। अब पोएम को स्टार्ट करने से पहले मैं यहाँ पे आपको छोटी सी एग्जांपल दे देती हूँ कि किस तरह से हम पूरी पोएम को कवर करेंगे। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड पे नज़र आ रहे हैं stanza 1 and 2 of the poem जो पोइट्री की फॉर्म है, और उसको मैंने फिर सिंपल इंग्लिश में कन्वर्ट कर दिया है, साथ टाइटल भी दे दिया। लाइक इन फर्स्ट टू स्टेंजास का मैंने टाइटल दिया है द अनएक्सपेक्टेड इनकाउंटर। अब मैं फर्स्ट टू स्टेंजास को रीड करती हूँ और आप आइडिया लगाइएगा कि आपको कुछ समझ आती है या नहीं। It is an ancient mariner, and he stopped one of three. By thy long grey beard and glittering eye, now wherefore stoppest thou me? The bridegroom's doors are opened wide, and I am next of kin. The guests are met, the feast is set. Mayest hear the merry din. अब हम ज़रा सिंपल इंग्लिश वाला पैराग्राफ पढ़ के देखते हैं। इसको मैं सिर्फ रीड करूँगी, आपको क्लैरिटी आ जाएगी कि इन टू स्टैंजास में क्या कहा गया है, ठीक है। An old sailor stops one of the three wedding guests. The wedding guest says, You have a long grey beard and shining eyes. Why are you stopping me? I am in a hurry to attend a wedding where I am a close relative. The guests are already there and the feast is ready. Can't you hear the celebration? अब इस पैराग्राफ को सुनने के बाद आपको आइडिया हो गया होगा कि स्टेंजा 1 एंड 2 में क्या कहा गया है। प्रॉब्लम कहाँ पे आ रही है? प्रॉब्लम यह है कि इस पोइट्री में कुछ ओल्ड इंग्लिश वर्ड्स यूज़ हुए हैं जो अब नहीं होते तो आपको समझना मुश्किल है। लाइक थाई का मतलब होता है योर और दाव का मतलब होता है यू। इसी तरह से स्टॉप का मतलब स्टॉप। इस तरह से कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं जिनके लिए आपको डिक्शनरी देखनी पड़ेगी। तो इसलिए मैं आपको इस पूरी पोइम को सिंपल इंग्लिश के थ्रू एक्सप्लेन करूँगी ताकि आपका टेक्स्ट भी कवर हो जाए, आपके लिए समझना भी आसान हो जाए और थर्डली आपकी जो वीडियो है, मेरी जो वीडियो है वो लेंथी ना हो, आप बोर ना हो जाए। तो अब हम इस पोइम को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बेसिकली ये काफ़ी लेंथी पोइम है, सेवन पार्ट्स में डिवाइडेड है। हर पार्ट को मैंने अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंग एक टाइटल दे दिया है। लाइक फर्स्ट पार्ट को मैंने टाइटल दिया है the old sailor story. By the way ancient का मतलब होता है ओल्ड और मैरिनर का मतलब होता है a person who works on a ship और अ बोट। ठीक है, सिंपल वर्ड्स में हम बोलें तो सेलर। अब यहाँ पे जो ओल्ड सेलर है वो अपनी स्टोरी को सुनाना स्टार्ट करता है, इसलिए मैंने फर्स्ट पार्ट को टाइटल दिया है द ओल्ड सेलर स्टोरी।
अब हम अपने फर्स्ट पार्ट को स्टार्ट करते हैं, द ओल्ड सेलर स्टोरी। इसमें जो फर्स्ट पैराग्राफ है उसको मैंने अभी आपके सामने रीड किया था, जहाँ पे हमारा ancient mariner 3 वेडिंग गेस्ट में से एक वेडिंग गेस्ट को रोकता है। तो वो वेडिंग गेस्ट उससे कहता है कि तुम मुझे क्यों रोक रहे हो, अ, मैं बहुत जल्दी हूँ, मुझे शादी पे जाना है, जहाँ पे मैं एक क्लोज़ रिलेटिव हूँ, मेहमान आ चुके हैं, खाना तैयार हो चुका है, क्या आपको सेलिब्रेशन की आवाज़ नहीं आ रही? नेक्स्ट पैराग्राफ है द मैरिनर्स ग्रिप। अब यहाँ पे मैरिनर जो है वो मजबूती से उसके बाजू पकड़ते हैं वेडिंग गेस्ट का, उसे कहते हैं listen I have a story, मेरे पास एक स्टोरी है, देयर वाज अ शिप। लेकिन जो वेडिंग गेस्ट है उसको शादी पे जाना होता है, वो अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो मैरिनर की आंखें हैं वो बहुत शाइनिंग होती हैं, ऐसा लगता है जो मैरिनर है वो उसको हिप्नोटाइज कर देता है वेडिंग गेस्ट को, और वो वेडिंग गेस्ट उसकी स्टोरी सुनना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे 3-4 साल का बच्चा बड़े, ए, शौक से बड़े कीन वे में एक स्टोरी सुनते हैं ना, वैसे ही जो वेडिंग गेस्ट है अब उसकी स्टोरी सुनना स्टार्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे जो मैरिनर है वो अपनी स्टोरी को स्टार्ट करता है, बताता है कि कैसे हैप्पीली उनका जो शिप था उसने सेल स्टार्ट की, उसने अपनी जर्नी स्टार्ट की, उन्होंने चर्च, हिल और लाइट हाउस को पास किया। And then the sun rose on our left and set on our right. Each day it rose higher and higher until it was directly overhead at noon. उसके बाद जो वेडिंग गेस्ट है वो म्यूज़िक और ब्राइड से थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट होता है, लेकिन जो सेलर है वो अपनी स्टोरी को कंटिन्यू रखता है। सेलर बताता है कि a strong storm hit us और कैसे उस स्टॉर्म की वजह से they were forced to sail south. उनका जो शिप है वो साउथ डायरेक्शन में सेल करने लग जाता है और उसके बाद, अ, तेज़ हवा चल रही होती है, उनका जो शिप है वो तेज़ी से मूव कर रहा होता है। उनके शिप के इर्द गिर्द मिस्ट, स्नो एंड आइस, ठीक है, हर तरफ मिस्ट, स्नो एंड आइस होती है। And the ice creaked and groaned like a living thing. अब ये पूरा सिनेरियो था। उसके बाद जो ancient mariner है और जो उसके क्रू मेंबर्स हैं वो देखते हैं कि फॉग में से एक एल्बाट्रॉस आता हुआ उन्हें दिखाई देता है। एल्बाट्रॉस एक बहुत बड़ा बर्ड है और उस बर्ड को वो एक क्रिश्चियन सोल समझते हैं और उसको वेलकम करते हैं इन गॉड्स नेम, ठीक है, क्योंकि वो उनके लिए एक होप लेकर आते हैं। उस एल्बाट्रॉस के आने की वजह से वो जो आइस होती है वो ब्रेक कर जाती है, टूट जाती है और जो उनका शिप होता है वो स्मूथली सेल करने लगता है, अच्छी हवा चलने लग जाती है। अब लास्ट स्टैंजा में हम देखेंगे कि जो ancient mariner है अपनी स्टोरी सुनाते हुए थोड़ा सा सैड हो जाता है। तो वेडिंग गेस्ट उसे कहते हैं कि मुझे तुम पे तरस आ रहा है कि तुम इतनी, अ, प्रॉब्लम्स को तुमने फेस किया, इतनी मुश्किलों से तुम निकले, लेकिन अब तुम सैड क्यों हो गए हो, तुम्हारे सैड होने की वजह क्या है? तो वो ancient mariner को बताता है कि वो जो रेगुलर विजिटर था, वो जो एल्बाट्रॉस था, उसको मैंने अपने क्रॉस बो से शूट कर दिया। अब इसकी कोई वजह नहीं है कि उसने उसको क्यों मारा एल्बाट्रॉस को। और यहीं पे जो, अ, पार्ट 1 है वो हमारा एंड हो जाता है। अब हम पार्ट 1 के इंपॉर्टेंट स्टेंजाज देख लेते हैं। ये फर्स्ट 2 स्टेंजाज हैं और जो मैं आपको पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। इसके अलावा एक ये स्टेंजा है जहाँ पे एल्बाट्रॉस के अराइवल को दिखाया गया है कि कैसे वो उस फॉग के थ्रू आते हैं और वो जो क्रू मेंबर्स, वो जो ancient mariner है उसको क्रिश्चियन सोल समझते हैं और उसको गॉड नेम पर वेलकम करते हैं। इसके अलावा इस पार्ट 1 का जो लास्ट स्टेंजा है जहाँ पे ये एंड होते हैं वो मैंने मेंशन कर दिया है कि जहाँ पे, अ, जो वेडिंग गेस्ट है ancient mariner से पूछता है कि आप इतने सैड क्यों नज़र आ रहे हो, तो वो ancient mariner उसको बताता है कि मैंने अपने क्रॉस बो से उस एल्बाट्रॉस को शूट कर दिया था। यहाँ पे मैं आपको पिक्चर भी दिखा देती हूँ। ये है ancient mariner और उसके एक हाथ में है एल्बाट्रॉस की डेड बॉडी और सेकंड हैंड में है उसके पास अपना क्रॉस बो जिससे उसने एल्बाट्रॉस को शूट किया था।
अब नेक्स्ट आ जाता है हमारा पार्ट टू इस पोइम का। इसको हम कवर करेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।